om shanti. आज मीठे प्यारे बाबा के 31 अक्टूबर 2023 के महावाक्य हैं। मुख्य पॉइंट्स हैं। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम अभी पुजारी से पूज्य, बैगर से प्रिंस बन रहे हो, इसलिए तुम्हें खुशी में खगियां मारनी है। खगियां मारना, जैसे खुशी में हंसते हैं तो ऐसे बॉडी जैसे ऐसे वाइब्रेट होती है ना खुशी खुशी में, उसको बोलते हैं खगियां मारना। और कभी भी रोना नहीं है। क्या कहते बाबा? मीठे बच्चे, तुम अभी पुजारी से पूज्य, बैगर से प्रिंस बन रहे हो, इसलिए क्या करो, खुशी में खगियां मारो, रोना नहीं कभी। प्रश्न है, अविनाशी ज्ञान रत्नों की वर्षा से भारत को साहूकार बनाने के लिए बाप तुम्हें किस बात में आप समान बनाते हैं? तो बाबा हमें किस बात में आप समान बनाते हैं? उत्तर है, बाबा कहते, बच्चे, जैसे मैं रूप बसंत हूँ, ऐसे तुम्हें भी रूप बसंत बनाता हूँ। जो अविनाशी ज्ञान रत्न तुम्हें मिले हैं, उन्हें धारण कर मुख से ज्ञान का दान करो। इसी महादान से भारत साहूकार बनेगा। जैसे तुम बच्चे बाप से वर्षा ले रहे हो, ऐसे औरों को भी दो। तुम्हारा फर्ज है सबको रास्ता बताना, सुखदाई बनाना। ठीक है, तो बाबा ने आज पूरी मुरली सेवा पर ही चलाई है। बाबा कहते तुम रूप बसंत बन जाओ। रूप माना क्या बन जाओ? योगी। बसंत माना ज्ञानी, माना ज्ञान योग के द्वारा सारी आत्माओं को बाप से वर्षा दिलाओ, बाप से मिलने का रास्ता बताओ। तो बाबा कहते ये ज्ञान दान सबसे बड़ा महादान है। है इंसाफ की डगर पे बच्चों दिखाओ चल के, ये देश है तुम्हारा, नेता तुम ही हो कल के। ठीक है, तो बाबा हम बच्चों को कह रहे हैं कि तुम कल आने वाली नई दुनिया के क्या हो, राजाएं हो, महाराजाएं हो। इसके लिए खूब सेवा करो और बाबा से सभी आत्माओं को वर्षा दिलाओ। ठीक है, आगे बाबा ने कहा कि जैसे बाबा सुखदाई है, ऐसे तुम बच्चों का फर्ज भी है सबको सुख देना। एक एक ज्ञान जो वर्षन्स हैं ये लाखों रुपयों का है, और ये ज्ञान बाबा कहते किसी में आज नहीं है, इसलिए ही भारत कंगाल बन गया है। इसलिए तुम्हारा फर्ज है सभी आत्माओं को ज्ञान अमृत पिलाना।
बाबा कहते मुझसे ही आत्मा आके मांगती है, शिव बाबा बम बम भोला नाथ झोली भर दो। तो बाबा कहते झोली बाबा अभी भर रहे हैं सभी आत्माओं की ज्ञान रत्नों से। फिर इसलिए बाबा ने कहा कि बच्चे देह सहित देह के सब धर्म भूलते जाओ, मैं क्रिश्चियन हूँ, मैं फलाना हूँ, ये सब देह के धर्म छोड़ के बस अपने को विदेही आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो। अगर बाप को नहीं याद करते हैं तो बाबा कहते मनुष्य के ऑर्फन है, जैसे कि अनाथ बन गए हैं। तो ऐसे बाप को बहुत प्यार से याद करना है जो तुम बच्चों को इतना ऊंच बनाते हैं। फिर बाबा ने सर्विस के लिए कहा कि जो बच्चे बहुत सर्विसेबल है, कभी थकते नहीं है, जिम्मेवारी से सेवा करते हैं, वो बाप के दिल पर चढ़ते हैं, तख्त पर सवार भी होते हैं, माना वो तख्त नशीन भी बनते हैं। ऐसे बच्चों को बाबा कहते फिर आगे चल कर के बाबा साक्षात्कार भी कराएंगे नई दुनिया के, आने वाली नई दुनिया में उनका कितना ऊंच पद होगा बाबा ये भी दिखलाएंगे। तो इसलिए बाबा कहते खूब पुरुषार्थ अभी से करना है, अंत तक करना है। बाबा ने कहा कि ये ज्ञान जो बाप तुमको दे रहे हैं ये इतना कीमती ज्ञान है, इतना एक एक वर्शन जो है कीमती है, यहाँ पर सभी आत्माओं को आना है, चाहे इब्राहिम है, बुद्ध है, क्राइस्ट है। बाबा कहते सारी आत्माओं को यहाँ मेरे पास आना जरूर है, तभी तो उनको ऊंच पद मिलता है अपने भी धर्म में। तो उनको वो शक्ति, धर्म स्थापन करने की शक्ति भी संगम युग पर बाबा से ही मिलती है। तो बाबा कहते तुम बच्चों को बहुत बहुत खुश होना चाहिए, क्योंकि तुम अब नई दुनिया में स्वर्ग में ट्रांसफर हो रहे हो, जहाँ पर हीरे जवाहरात बाबा कहते पत्थरों की तरह होंगे, है ना। जैसे महलों में पत्थर लगाते हैं आजकल के महलों में, ऐसे तुम अपने महलों में हीरे जवाहरात पत्थर के माफिक लगाएंगे। तो सोचो इतना ऊंच, इतना महान, इतना संपत्तिवान बाबा अपने बच्चों को बना रहे हैं। तो इसलिए बाबा कहते इतना सुख देने वाला बाप है, तो ऐसे बाप की याद में प्रेम के आंसू आए तो वो माला के दाने बन जाते हैं। इसलिए बहुत प्रेम से बाबा को याद करना है, कदम कदम पर बाबा से श्रीमत लेते रहना है। बाबा कहते मेरे से राय लो, है ना, कदम कदम पर सावधानी से चढ़े तो चाखे बैकुंठ रस, गिरे तो चकनाचूर। एकदम माया बुद्धि का ताला ही बंद कर देती है। धारणा के लिए सार फर्स्ट पॉइंट है, बाप के दिल तखत पर बैठने के लिए सर्विस की जवाबदारी लेनी है। महादानी जरूर बनना है। ज्ञान दान करने में कुछ खर्चा हो तो हर्जा नहीं। ठीक है, क्या कहते बाबा कि अगर बाबा के दिल तख्त पर बैठना है तो खूब सेवा करो और महादानी बनो। ठीक है, दूसरा पॉइंट है, ऊंची चढ़ाई है इसलिए बहुत सावधानी से चलना है, कदम कदम पर श्रीमत लेते रहना है। ठीक है, ये जो ईश्वरीय मार्ग है, ज्ञान मार्ग है, बाबा कहते ऊंची चढ़ाई है, सावधानी तो बरतनी पड़ेगी, कदम कदम पर राय भी लेनी है। वरदान, लगन की अग्नि में सब चिंताओं को समाप्त करने वाले निश्चय बुद्धि निश्चिंत भव। क्या कहते बाबा, लगन की अग्नि इतनी हो पावरफुल कि सारी चिंताएं उसमें समाप्त हो जाएं और हम निश्चिंत हो जाएं। बाबा कहते जो बच्चे निश्चय बुद्धि हैं वे सभी बातों में निश्चिंत रहते हैं, चिंताएं सारी मिट गई। बाप ने चिंताओं की चिता से उठाकर दिल तखत पर बिठा दिया। बाप से लगन लगी और लगन के आधार पर लगन की अग्नि में सब चिंताएं समाप्त हो गई, जैसे थी ही नहीं। ना तन की चिंता, ना मन में कोई व्यर्थ चिंता और ना धन की चिंता। क्या होगा, कैसे होगा, सारी चिंताएं खत्म। ज्ञान की शक्ति से जब जाने गए, इसलिए सब चिंताओं से परे निश्चिंत जीवन हो गई। ठीक है, इसलिए कोई चिंता नहीं करनी है, सारी चिंताएं बाबा को देकर बाबा की गोदी में, याद की गोदी में निश्चिंत होकर रहना जीवन में सदा। स्लोगन है, ऐसे अचल अडोल बनो जो किसी भी प्रकार की समस्या बुद्धि रूपी पांव को हिला ना सके। अंगद का मिसाल है कि पांव ऐसा गाड़ दिया कि रावण भी हिला नहीं पाया। तो ये हमारे ही यादगार है। बाबा कहते ऐसे अचल अडोल बन जाओ कि आपकी जो बुद्धि रूपी पांव है, मन जो निश्चय है, उसको कोई भी समस्या हिला नहीं सके। ठीक है, अंगद समान पक्के दृढ़ संकल्पवादी बन जाओ तो माया कुछ भी नहीं कर सकती। ओम शांति।